हेलो स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का PVRstudy में। देखिए साथियों, इसके पहले आपने देखा था छोटे छोटे नंबर का Cuberoot हमने निकाला था, स्क्वायर रूट भी मैंने आपको दिखा दिया था। आज हम कुछ महत्वपूर्ण बात करने वाले हैं। इस क्लास को ध्यान से देखना और पूरा एंड तक देखना। अगर आपको मैथ सीखना है तो आज से आपको टेंशन छोड़ देना है, बस क्लास को ध्यानपूर्वक देखना है और कॉपी लेकर के एक नोट्स भी बनाना है, ठीक है। Perfect cube and non perfect cube, देखो ये परफेक्ट स्क्वायर में भी लागू होता है, उसमें मैंने शायद नहीं बताया था, कमेंट करके बताओगे तो उसको भी बता देंगे, शायद बताया गया था नहीं बताया गया था बताना, ठीक है। देखो जैसे सत्ताईस है ना, इसका अगर हम घनमूल निकालेंगे तो तीन आ जाएगा, आप सबको पता है। पाँच सौ बारह का घनमूल निकालेंगे तो आठ आ जाएगा, निकाल के देख लो। लेकिन क्या नौ सौ सत्रह का घनमूल निकालेंगे तो ऐसे कुछ हो जाएगी गिनती? नहीं होगी। इक्यासी का घनमूल निकालेंगे तो ऐसी कोई गिनती आ जाएगी? नहीं आएगी। तो वो संख्या जिनका पूरा पूरा मतलब घनमूल निकालने के बाद एक संख्या आए, वो पूर्ण संख्या आए, हर तरह से, मतलब एक पूर्णांक आए, वो क्या होता है? परफेक्ट क्यूब होता है। और जिन संख्याओं का परफेक्ट क्यूब निकालने के बाद, ओ सॉरी मतलब क्यूब निकालने के बाद कोई पूर्ण संख्या ना आए, वो नॉन परफेक्ट क्यूब होता है, ठीक है। जैसे दस दहमा सौ दहमा एक हज़ार, इसका जो नौ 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 इक्यासी नवैया सात सौ उनतीस, मतलब नौ आएगा अगर सात सौ उनतीस होगा तब, दस आएगा अगर एक हज़ार होगा तब। तो भैया ये सात सौ उनतीस से ज़्यादा है नौ सौ सत्रह, एक हज़ार से कम है, यानी जो इसका आंसर आएगा वो सात और नौ के बीच में आएगा। मतलब ना तो सात आएगा, ना नौ आएगा, ना आठ आएगा। ये भी मत सोचना कि आठ आएगा, समझ रहे हो ना। सात सत्ता उनचास सत्तर तीन सौ तिरालीस होता है, नौ नौ इक्यासी, ये नौ का है, ओके सॉरी, नौ और दस के बीच आएगा। हाँ, इसका जो आंसर आएगा वो नौ और दस के बीच आएगा। बात समझ गए ना, यानी नाइन पॉइंट समथिंग इसका आंसर आएगा। या कह, कहने का ये मतलब है ना तो नौ आएगा इसका आंसर, ना तो दस आएगा। नौ तब आता जब सात सौ उनतीस होता तब, और दस तब आता जब एक हज़ार होता तब। तो ये सात सौ उनतीस से ज़्यादा है, एक हज़ार से कम है, तो ना तो नौ आएगा ना दस आएगा, नौ और दस के बीच में आएगा, यानी नाइन पॉइंट समथिंग आएगा इसका क्यूब निकालोगे तो। तो ये इस तरह के नंबर परफेक्ट क्यूब नहीं होते हैं, नॉन परफेक्ट क्यूब होते हैं। उसी तरह से ये नौ नवा जो इक्यासी है ना, आप जानते हो अगर इसका हम वर्गमूल निकालें, वर्गमूल इसका नौ आएगा लेकिन घनमूल नहीं आएगा। क्यों? आप जानते हो इक्यासी की अगर हम बात करें, हाँ, चार चौक सोलह चौका चौंसठ, देखो चार चौंसठ का जो घनमूल होता है वो कितना होता है, चौंसठ का घनमूल चार होता है। इसी तरह से अगर पचम पच्चीस पंचे आ, कितना होता है आप जानते हो ना, पचम पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस ना, तो देखो एक सौ पच्चीस, यहाँ पर हम पाँच लिखें तो बेहतर होगा, चार चौक सोलह चौका चौंसठ, चौंसठ या एक सौ पच्चीस, दोनों ध्यान से देखो। चौंसठ अगर होता तो इसका घनमूल चार आता, अगर 125 होता तो पाँच आता, लेकिन यार ये चौंसठ और 125 दोनों के बीच में है इक्यासी, कहने का मतलब फोर पॉइंट समथिंग आएगा इसका आंसर। क्या आएगा? फोर पॉइंट समथिंग आएगा, मतलब कोई एक पूर्ण संख्या ना आएगी, ना तो चार आएगा एट्टी वन का घनमूल, ना तो पाँच आएगा, दोनों से क्या आएगा, डिफरेंट आएगा दोनों के बीच में। तो इस तरह से इस तरह की जो भी संख्याएं हैं वो नॉन परफेक्ट क्यूब कहलाती हैं। दोनों का चलो मैं एक एक एग्जाम्पल आपको दिखाता हूँ। ये दोनों तो परफेक्ट क्यूब हैं, आप इनका गुणनखंड करके और पेयर बना के देख सकते हो, जैसे पहले बना रहे थे वैसे ही। चलो देखते हैं इनके क्या करेंगे, हम गुणनखंड करेंगे। जैसे आपने सबसे पहले दूसरी क्लास में गुणनखंड सीखा था ना, तो ऐसे इसको लिखोगे पहले तैंतीस पचहत्तर। आप जानते हो ये विषम संख्या है ना, तो भैया ये विषम संख्या से ही कटेगी, दो से तो कटेगी नहीं, तो ये तीन से कट सकती है। आ, तीन से देखो कटेगी, तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, तीन दूना छः कट जाएगी, तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, तीन दूना छः और ये तीन पचे पंद्रह। देखो तीन से कैसे कट गई पता है आपको? इसका मतलब ये है कि आपने जब तैंतीस और पचहत्तर में भाग दिया तीन से, तो ये तीन एकम तीन घटाने पर जीरो आया, ऊपर से दूसरा तीन उतारा, फिर तीन एकम तीन, इस तरह से आपने भाग किया और जब भाग पूरा हो गया तो इसका शेषफल जीरो आ गया। इसका ये मतलब होता है शेषफल जीरो आना चाहिए तभी माना जाता है कि पूरी तरह से संख्या कटी है, अन्यथा नहीं कटती है। वैसे कटने को तो दो से भाग देते तब भी ये कट जाता दो चार स्टेप, लेकिन लास्ट में कोई ना कोई शेषफल आ जाता। ठीक है, तो कटने का मतलब ये है कि लास्ट में जीरो आए। तो इस तरह से तीन से जब भाग किया था तो ऊपर ग्यारह सौ पच्चीस आया था और जो ऊपर आता है वही भागफल होता है, वही मुख्य फल होता है, उसको हम यहाँ लिख दिए। इसी तरह से आप फिर से अब इस ग्यारह सौ पच्चीस में किसी संख्या से भाग करोगे, जो आएगा उसको इसके नीचे लिखोगे। पहले तो देखो ये तीन से ही कट सकता है, यानी अभी ये तीन से फिर से कटेगा। तीन से भाग करके आप देख लेना ग्यारह सौ पच्चीस को, जैसे तैंतीस पचहत्तर को किया इसी तरह से कर लेना, तो तीन त्रिका नौ और ये बचेगा दो, हो जाएगा बाईस, तीन सते इक्कीस, तीन पचे पंद्रह, इतना आ गया। ठीक है, इसी तरह से आप इसका पूरा कंप्लीट फैक्टर करो। तो क्या करते हैं हम पूरा तरह से इसको फैक्टर कर लेंगे, तो आप पाओगे तीन से फिर इस भाग करोगे एक सौ पच्चीस आएगा, फिर से पाँच से काटोगे एक सौ पच्चीस को, चूंकि एक सौ पच्चीस अब तीन से नहीं कटने वाला है, काट के देख लो नहीं कटेगा, है ना, पूरा तरह नहीं कटेगा। पाँच से कटेगा, फिर पाँच से, फिर पाँच से। गुणनखंड करना मैंने पहले बता दिया था, नहीं समझ में आया था तो बता देना। उसके बाद देखो तीन टाइम तीन से कटा है, तो ये देखो एक जोड़ा तीन का बन गया और एक जोड़ा ये पाँच का बन रहा है। ओ कुछ गड़बड़ हो रहा है का? ये देखो एक दो तीन बार पाँच से कटा ना भैया, ये तो तीन बार है तो तीन बार लिख लो। अब देखो एक जोड़ा तीन तीन का पाँच का भी बन गया, इसमें से एक तीन बाहर आ जाएगा, इसमें से एक पाँच बाहर आ जाएगा, दोनों का गुणा कर लोगे तो तीन पचे पंद्रह हो जाएगा, ये पंद्रह इसका आंसर हो गया। कहने का मतलब आप समझ गए होंगे कि पंद्रह आ गया तैंतीस पचहत्तर का घनमूल। ठीक है, तो ये बड़ी संख्या का घनमूल था जो मैंने आपको पहली क्लास में नहीं बताया था, तो इस क्लास से आप इसे सीख गए, है ना। आ गई बात समझ में? चलें आगे। इसी तरह से आप पंद्रह हज़ार छः सौ पच्चीस का करोगे देखो इसका भी इसी तरह से क्या करोगे, पहले आप गुणनखंड करोगे। गुणनखंड करना मैंने पिछली क्लास में बता दिया, अगर नहीं देखे हो तो उसको देख लेना, ठीक है। 15,625 का जब 5 से भाग करोगे तो 3125 आएगा। चूँकि ये 15,625 3 से नहीं कटेगा, भाग करके देख लेना, सिर्फ 5 से ही कटेगा। उसके बाद क्या करोगे, फिर 5 से इसको भाग करोगे तो इतना आ जाएगा, फिर 5 से, फिर 5 से, इस तरह से इसका फैक्टर कर लेना। लास्ट में क्या करोगे साथियों, आप जानते हो कि हमने बताया था क्यूब में तीन तीन के आप पेयर बनाओगे। ये देखो तीन तीन के पेयर बन गए इस तरह से, और फिर ये क्या हो जाएगा फाइनल में आपका, इसमें से 1 डिजिट निकल जाएगा और इसमें से आपका 1 डिजिट निकल जाएगा। तो इसका आंसर कर लोगे तो आ जाएगा 25। 25 क्या हो गया, 15,625 का घनमूल हो गया। अब आप इसमें एक काम ये भी कर सकते हो, अगर आपसे पूछा जाए कि 25 का आ, क्यूब बताओ, तो 25 का क्यूब क्या होगा, 15,625 होगा। एक बात मत भूलना कि 25 का जो स्क्वायर होता है वो 625 होता है, नहीं तो कुछ लोग के दिमाग में आ रहा हो कि भैया 25 का तो 625 होता है, स्क्वायर 625 होता है, क्यूब 15,625 होता है। बात समझ गए ना? तो इस तरह से आप इसको समझ चुके हो। तो चलो कुछ हम आपको और भी बता देते हैं, एक दो सवाल। देखो नॉन परफेक्ट वाले में भी एक देख लो, जैसे हमने लिखा संख्या 900, 900 एक नॉन परफेक्ट रूट है, ये क्यूब है, इसका कंप्लीटली घनमूल नहीं आएगा, चाहे देख लो कैसे। चलो पहले हम इसका गुणनखंड कर लेते हैं, फैक्टर कर लेते हैं। तो आप जान रहे हो ये सम संख्या है, 2 से कटेगा तो 2 से कटेगा तो 2 चौका 8, 2 पंचे 10, फिर आप 2 से काटोगे 2 दूना 4, 2 दूना 4, 2 पंचे 10, अब ये 3 से कटेगा, 3 सते इक्कीस, 3 पचे 15, 3 से काटोगे 3 दूना 6, 3 पचे 15, और फिर ये 5 से कटेगा और ये फिर 5 से कटेगा। आपके सामने ही देखो ये 2 बार 2 से कटा है और 2 बार 3 से कटा है और 2 ही बार 5 से कटा है, है ना, कटा है ना। तो देखो यार होगा क्या फाइनल में, अभी जो भी होगा आपके सामने आ जाएगा। इसका जब हम घन मूल करना चाहेंगे तो क्या होगा पता है आपको? देखो ये Cuberoot लगाओगे 900, यहाँ पे 3 जरूर लिखना, फिर ये चिन्ह लगा करके आ, 2, फिर 3, फिर 3, फिर 5, फिर 5। देखो हमें घनमूल बनाने के लिए तीन तीन जोड़ों की ज़रूरत पड़ती है, तीन तीन का पेयर बनता है, दो दो का कभी नहीं बनता। अगर इसका वर्गमूल करना होता तो हम दो दो का पेयर बना लेते, दो तीन छः पंचे तीस, इसका तीस वर्गमूल आ जाता, लेकिन हमें घनमूल करना है। तो आप देखो इसमें से किसी का भी कोई जोड़ा बन रहा है, किसी का जोड़ा बन ही नहीं रहा है। तो यानी फाइनल में इसका हमारा आंसर कितना होगा? अगर हमें इसका आंसर पूछा जाएगा हमसे तो हम इसका आंसर ना तो जोड़ा बनेगा, हम इसका आंसर यही देंगे, इसका 900 का घनमूल 900 ही होगा। बात समझ गए ना? अगर हाँ, अगर हमें अंडर रूट तीन और अंडर रूट दो का मान रखना हो, जैसे देखो 9 को हम लिख सकते हैं अंडर रूट तीन गुणा अंडर रूट तीन लिख सकते हैं ना। अगर हमें अंडर रूट तीन का मान रखने को मिल जाए तो इसका मान हम दशमलव में तो ला सकते हैं, इसका मान जो है 900 का घनमूल दशमलव में अगर निकालना हो तो हम कुछ ला सकते हैं, लेकिन इसका हम मान सीधा सीधा नहीं ला सकते हैं।
आप सब हद से ज़्यादा कंफ्यूज हो गए हो, चलो इसको देख लो, बहुत आसान हो जाएगा। हद से ज़्यादा कंफ्यूज मत हो, क्योंकि हद से ज़्यादा कोई चीज़ अच्छा नहीं होता है। देखो इसका गुणनखंड करोगे, आप जानते हो दो से कटेगा, फिर से आप दो से काटोगे, है ना, फिर दो से काटोगे और फिर पाँच से काटोगे। अब तो इसमें तो आसानी है ना, इसका घनमूल करना याद रखना, ठीक है। इसमें देखो बहुत ध्यान से देखो, दो से कट रहा है कितना बार, तीन बार, एक से कट रहा है भैया, पाँच से एक बार कट रहा है। एक जोड़ा बनेगा, तीन संख्या का बनाओगे तो दो का, पाँच का जोड़ा नहीं बन रहा, पाँच बेचारा अकेले बचेगा। तो जिसका जोड़ा बन जाता है वो बरी हो गया भैया, जिसका जोड़ा बनता है उसका उद्धार हो गया, बाहर निकल गया। पाँच का जोड़ा नहीं बन रहा था तो पाँच अंदर में ही रहेगा। तो इस तरह से ये इस पर हल्का सा तीन जरूर लिखे रहना, ठीक है। टू और ये Cuberoot के अंदर पाँच इसका आंसर होगा। इसे थोड़ा सा अच्छे से मैं लिख के दिखा देता हूँ। तो ये ऐसे लिखा जाएगा टू और ये चिन्ह रहेगा और ये पाँच रहेगा और ये यहाँ पे तीन छोटा सा ज़रूर रहेगा। बात समझ गए ना। ये इसके बीच में गुणा का चिन्ह है पूरे के, ये इतना इसका आंसर होगा चालीस का। मतलब पूरी तरह से कोई इसका आंसर नहीं आएगा कि तीस आ गया, बीस आ गया, पाँच आ गया। इन्हें कहते हैं नॉन परफेक्ट क्यूब। क्या कहते हैं? नॉन परफेक्ट क्यूब। इसका पूरा तरह से आंसर नहीं आएगा। जैसे अगर हमें निकालना होता, आ, आ, मान लो इसमें अगर मैं ले लेता हूँ तीन त्रिका नौ त्रिक सत्ताईस है ना, सत्ताईस का निकालते हैं तो तीन आ जाता है, आप सभी जानते हो। इसी तरह से आप अगर किसी परफेक्ट के ऊपर निकालते हैं, जो कि मैं पहले बता चुका हूँ, तो कंप्लीट हो जाता, ठीक है। तो आज की क्लास में इतना ही। अगर आप प्रीमियम क्लास लेना चाहते हैं, मतलब आप एक महीना के अंदर पूरा कंप्लीट basic मैथ सीखना चाहते हैं, तो इस नंबर पर व्हाट्सएप पर ज्वाइन जेड एल एम लिख करके भेजें। कॉल के लिए नंबर दिया गया, इंक्वायरी करें। इस पर आप फीस पेमेंट करके क्लास ले सकते हैं, फिर आपको एक महीने के अंदर पूरा कंप्लीट basic सिखा दिया जाएगा। अन्यथा आप यूट्यूब पर PVRstudy सब्सक्राइब करके रखिए और इसी तरह से दस मिनट की क्लास हर दिन देखते रहिए। इसके लिए आपको कोई फीस पेमेंट नहीं करना है, लेकिन इस तरह से मैथ सीखने में आपको काफ़ी समय लग सकता है, चूँकि कॉन्सेप्ट बहुत सारे हैं, टाइम ज़्यादा लगेगा। बाकी तो हम हर दिन सिखा ही रहे हैं, है ना। तो आप अगर ज्वाइन कर लेंगे तो आपको लंबी लंबी क्लासें मिल जाएंगी, दो दो घंटे तीन तीन घंटे की, आप जल्दी खत्म कर पाएंगे, ठीक है। तो जो चाहें आप वो कर सकते हैं। फिलहाल आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत। चलते चलते निवेदन होगा, इस क्लास को शेयर जरूर करना।